नमस्कार दोस्तों, क्या कोई ऐसा बॉम्बर Jet भी हो सकता है जो हथियार या मिसाइल गिराए बिना ही दुश्मन के इलाके में जबरदस्त तबाही मचा दे? अमेरिकी संसद में कौन सा बिल आया है जिसने टर्की की हवा निकाल दी है? क्या ग्रीस के साथ लड़ाई में टर्की हार जाएगा? इन्हीं सवालों के जवाब जानेंगे इस वीडियो में। नमस्कार दोस्तों, मेरा नाम है amit और मैं स्वागत करता हूं आपका amit updates चैनल पर। तो चलिए दोस्तों शुरू करते हैं। अंकेश जी का सवाल हेल रीपर के बारे में है, वो हेल रीपर M25 के बारे में जानना चाहते हैं। दोस्तों, दुनिया में अलग-अलग तरह के हथियार बनाए गए हैं। किसी मिसाइल को इस्तेमाल करके ग्राउंड पर या हवा में ही किसी टारगेट को Destroy किया जा सकता है। लेजर हथियारों से भी दुश्मन को नुकसान पहुंचाया जा सकता है। केमिकल और न्यूक्लियर हथियार भी डेवलप कर लिए गए हैं। लेकिन एक और कॉन्सेप्ट है जिसके ऊपर काफी रिसर्च की गई है और वो है इतनी तेज साउंड को प्रोड्यूस करना कि दुश्मन के सैनिकों के ब्रेन की फंक्शनैलिटी को ही खराब कर दे। बहुत तेज साउंड हमारे ऑर्गन्स, खासतौर पर आंखें, कान, हार्ट और खास तौर पर ब्रेन को बुरी तरह से डैमेज कर सकती है। इसी कॉन्सेप्ट को ध्यान में रखकर सोवियत यूनियन की तरफ से एक ऐसा बड़ा और दमदार बॉम्बर Jet बनाया जा रहा था जो दुश्मन के इलाकों में बहुत तेज गति से और बेहद कम ऊंचाई पर उड़े, ताकि इससे sonic boom जनरेट हो। sonic boom एक तेज धमाके जैसी आवाज होती है जो तब जनरेट होती है जब कोई एयरक्राफ्ट साउंड की स्पीड से तेज, यानी लगभग 1250 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से तेज उड़ता है। इस रशियन Jet को M25 hell reaper का नाम दिया गया था। 1970s के समय इसे तैयार किया गया था। M25 को जानबूझकर बहुत ही कम एरोडायनेमिक तरीके से डिजाइन किया गया था ताकि इतनी जबरदस्त Shockwave तैयार हो जिससे बिल्डिंग्स तक भी कोलैप्स हो जाएं और दुश्मन को बहुत ज्यादा नुकसान हो। धूल मिट्टी की ऐसी सुनामी तैयार हो जाए जिससे दुश्मन को कुछ भी देखने और समझने का मौका ही ना मिले। खास बात यह थी कि M25 hell reaper एक ऐसा बॉम्बर Jet था जिसमें कोई मिसाइल नहीं लगाई गई थी। इस M25 hell reaper से सोवियत यूनियन को बहुत बड़ा फायदा मिलने वाला था। देखिए, अगर कोई बॉम्बर Jet दुश्मन के इलाके के ऊपर से बिना मिसाइल गिराए उड़ता है तो उसे लड़ाई शुरू करने का रीजन नहीं माना जाता है। इसका सीधा मतलब यह हुआ कि M25 hell reaper को दुश्मन के मिलिट्री बेस के ऊपर से बहुत तेज गति से उड़ाया जाए जिससे दुश्मन का मिलिट्री बेस बर्बाद हो जाए, बिल्डिंग्स कोलैप्स हो जाए और बहुत सारे सैनिकों को समाप्त कर दिया जाए और बदले में दुश्मन लड़ाई भी शुरू नहीं कर पाएगा। M25 hell reaper में चार स्पेशल टाइप के बेहद पावरफुल इंजन लगाए गए थे। 110 टन वजनी और 40 मीटर लंबे M25 के इंजन इसके एयर फ्रेम के अंदर छुपाए रखने की जगह इसके ऊपर के हिस्से में लगाए गए थे।
दोस्तों, जहां किसी फाइटर Jet को बहुत एरोडायनेमिक बनाया जाता है ताकि एयर ड्रैग कम से कम हो, तो वहीं M25 को इसके ठीक उलट ऐसा बनाया गया जिससे ज्यादा से ज्यादा एयर ड्रैग पैदा हो सके, तभी तो जबरदस्त sonic boom तैयार हो सकेगी। लेकिन M25 hell reaper के सामने कुछ बड़े चैलेंजेस आ गए। पहला चैलेंज था इतने बड़े और हैवी Jet को 2000 किलोमीटर पर आवर की स्पीड से उड़ाने लायक सही इंजन्स का ना होना। जो इंजन इसमें लगाए गए थे वो इसे सिर्फ 1400 किलोमीटर पर आवर की स्पीड तक ही ले जा पाए। हालांकि और ज्यादा स्पीड के लिए रॉकेट बूस्टर्स का ऑप्शन भी रखा गया। दूसरा चैलेंज था sonic boom से ज्यादा से ज्यादा बर्बादी के लिए इसे बेहद कम ऊंचाई पर उड़ाना। कम ऊंचाई पर उड़ते हुए बर्ड्स इंजन में आ सकते थे, माउंटेन से बचना भी बेहद मुश्किल था। हालांकि इतनी कम ऊंचाई पर उड़ने के कारण एयर डिफेंस सिस्टम का ज्यादा खतरा नहीं था। तीसरा चैलेंज बना बड़ी मिसाइल्स, जो बिना किसी पायलट के ट्रेवल करके दुश्मन के इलाके में बड़ी बर्बादी ला सकती थी, तो फिर इतने महंगे M25 jet को बनाने का क्या फायदा। M25 hell reaper के इंजन्स और टेरेन हगिंग ऑटो पायलट जैसे सिस्टम्स को डेवलप करने के लिए बहुत अधिक मनी की जरूरत थी और मनी की शॉर्टेज के कारण ही इस प्रोजेक्ट को फाइनली बंद कर दिया गया। इस प्रोजेक्ट को बेहद सीक्रेट रखा गया था और उस समय सिर्फ गिने चुने लोगों को ही इसकी जानकारी थी। अब जाकर डीक्लासिफाई हुए कुछ डॉक्यूमेंट्स के माध्यम से लोगों को पता चल रहा है कि इस तरह का भी एक Jet बनाया गया था। दोस्तों, बढ़ते हैं अगली अपडेट की तरफ। टर्की, जिसका नाम अब बदल चुका है और इसे टर्की कहा जाता है, टर्की के लिए एक चिंता भरी अपडेट आई है। अमेरिकी संसद में एक बिल पास हुआ है जिसके तहत अमेरिकी कंपनीज पर टर्की को F-16 बेचने पर रोक लगाई गई है। टर्की का अपने पड़ोसी देश ग्रीस के साथ किसी न किसी बात पर विवाद बना रहता है। टर्की के फाइटर Jet अक्सर ग्रीस की एयर स्पेस में घुस जाते हैं। टर्की अभी तक ग्रीस पर भारी पड़ता था क्योंकि उनके पास America से लिए गए लगभग 250 F-16 मौजूद हैं। हालांकि इनमें से ज्यादातर ब्लॉक 40 और 50 के वेरिएंट हैं जो अब आउटडेटेड होने लगे हैं। वहीं दूसरी तरफ ग्रीस के पास मिराज 2000 जेट्स हैं जो F-16 का मुकाबला तो कर लेते थे, लेकिन उनकी संख्या कम होने के कारण उन्हें अक्सर पीछे हटना पड़ता था। लेकिन अब हालात बदल रहे हैं। अब ग्रीस को फ्रांस से राफेल फाइटर Jet भी मिलने शुरू हो गए हैं। America भी ग्रीस को जल्दी ही F-35 stealthy jet देने वाला है। टर्की को पहले कोई टेंशन नहीं थी। 250 से ज्यादा F-16 के साथ साथ 100 F-35 भी मिलने वाले थे। टर्की का खुद का फिफ्थ जनरेशन का फाइटर Jet TFX भी ठीक से डेवलपमेंट स्टेजेस में पहुंचा दिया गया था।
समस्या तब शुरू हुई जब टर्की ने America को नाराज करना शुरू कर दिया। America की लीडरशिप वाले नेटो ग्रुप का मेंबर होते हुए भी टर्की ने Russia से हथियार खरीदने शुरू कर दिए। अमेरिकी patriot एयर डिफेंस सिस्टम को तो मना कर दिया और इसकी जगह पर Russia से S four hundred air defence system खरीद लिया। इससे America चिढ़ गया और काटसा एक्ट के तहत कार्रवाई करते हुए टर्की को एडवांस्ड पेमेंट के बावजूद F-35 programme से बाहर कर दिया गया, F-35 बेचने से मना कर दिया गया। टर्की की मुश्किलें और बढ़ती गई। America ने उनके फिफ्थ जनरेशन के फाइटर Jet TFX के लिए सेंसर्स, इंजन्स और मिसाइल्स भी देने से मना करके इसका काम भी रुकवा दिया। इसी अमेरिकी नाराजगी की वजह से टर्की के T one twenty nine attack helicopter के इंजन्स की सप्लाई रोक दी गई, जिस कारण टर्की इन्हें Pakistan को नहीं बेच पाया। अब ग्रीस पर दबदबा बनाए रखने के लिए टर्की ने America से 40 नए लेटेस्ट वेरिएंट के F-16 fighter jet मांगे थे। साथ ही टर्की अपने 80 पुराने वेरिएंट वाले F-16 को भी लेटेस्ट स्टैंडर्ड में अपग्रेड करवाना चाहता था। अमेरिकी प्रेसिडेंट जो बाइडेन ने टर्की की इस डिमांड को पूरा करने का भरोसा भी दिया था, लेकिन अब अमेरिकी संसद द्वारा मना करने के कारण टर्की को लेटेस्ट वेरिएंट वाले F-16 भी नहीं मिल पाएंगे। इसका सीधा सा मतलब यह हुआ कि टर्की की एयरफोर्स अब ग्रीस पर दबदबा नहीं बना पाएगी, बल्कि उल्टा ग्रीस ही फ्रांस से लिए जा रहे राफेल और America से लिए जा रहे F-35 jet से टर्की की नाक में दम कर देगा। टर्की को मजबूरी में Russia से S U fifty seven या चेकमेट जैसे फाइटर जेट्स खरीदने पड़ेंगे, लेकिन इससे और ज्यादा नाराज होकर America टर्की पर इकोनॉमिक सैंक्शंस लगाकर टर्की की इकोनॉमी को ईरान और वेनेजुएला की तरह बर्बाद कर सकता है। वैसे भी टर्की की करेंसी लीरा काफी तेजी से गिर रही है। टर्की अपने TFX jet को बनाने में जितनी भी जल्दी क्यों ना कर ले, लेकिन America के सहयोग के बिना इसे अगले 10 वर्षों में भी पूरा करना संभव नहीं है। टर्की इसी TFX jet को Pakistan के साथ मिलकर जल्दी तैयार करना चाहता था, लेकिन मौजूदा समय में Pakistan भी मनी प्रॉब्लम से जूझ रहा है। दोस्तों, आपको सरप्राइज होगा कि इसी अमेरिकी संसद में एक और लेजिस्लेशन अप्रूव हुआ है, जिसे 99 के मुकाबले 330 मेंबर्स ने पास किया है। इसमें कहा गया है कि भले ही America के ऐतराज के बावजूद भी भारत Russia से S four hundred air defence system खरीद रहा है, लेकिन भारत हमारा खास पार्टनर देश है, इसलिए भारत को काटसा एक्ट से वेवर दिया जाएगा, यानी भारत पर टर्की की तरह इकोनॉमिक सैंक्शंस नहीं लगाए जाएंगे। दोस्तों, यहां हमें समझना चाहिए कि America ऐसा करके कोई दोस्ती नहीं निभा रहा है, बल्कि ऐसा इसलिए कर रहा है क्योंकि भारत की ही सहायता से America चाइना को रोक सकता है। जब ये चाइना फैक्टर नहीं था तो America हमेशा भारत की जगह Pakistan का साथ देता था।
दोस्तों, ये थे आपके कुछ सवाल और कुछ Updates. उम्मीद करता हूं ये वीडियो आपको पसंद आई होगी। अगर ये वीडियो आपको अच्छी लगे तो इसे लाइक करें, दोस्तों के साथ शेयर करें और चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूलें। नमस्कार।